लास्ट लेक्च्चर में हमने स्टड़ी किया था है बाउट बाउट एक्स्ट्रेक्शन आफ मेटल एंदर प्रोसेस ओके नहीं मैटल का के ऊपर एक और प्रोसेस हम समझेंगे तैस्स कोरूज़न ओके है कि सो थे संजो वाथ इस कोरूज़न कोर्युजन हो कहा रहा है पतल स्टेट से चेंज होके दूसरी स्टेट में जा रहे हैं इसा व्न्हित करें होकेत कोई मेटल salt गेंफिक होने करते हैं देखी ठीक है अब यह मेटल्स एर में प्रिजेंट डिफरेंट गैसे के साथ में रियक्ट करते हैं ठीक है जैसे कारवन डियोकसाइड के साथ में भी रियक्ट कर सकते हैं ऑक्सीजन या सलफर या कोई दूसरी क्यास और एक कंपाउंट बनेंगे यहां पर तीन एक्जामपल लिया हुआ है सिल्वर वन रियक्टिंग विद सल्फर इन एर फॉर्मिंग सिल्वर सिल्फाइड कोपर यह कार्बन डियोकसाइड के साथ में रियक्ट कर रहा है और बेजिक कोपर कार्बोनेट बन रहा है आइरन वेन रियक्टिंग विद मॉइस्ट एर देन ब्राउन फ्लेकी सप्षेंस बन रहा है जो विचिस वी एर कॉल दिट रस्ट या फैरिक ऑक्साइड बोलते हैं केमिकल नेम उसका होता है कि एक्टिविटी 3.4 आप देख सकते हो यहां पर शो किया हुआ है कि रस्टिंग के रिगार्डी हमने टेस्ट करेंगे क्या है पूरा एक्टिविटी तीन टेस्ट्यूब लिए हैं ए बी और सी एक में पार्शेली फिल्ट वाटर एंड आइरन निल्स रखा हुआ है एन कोक्टाइट किया अब यहां पर एर उन्होंने शो किया प्रेजिंटली इथ सिग्निफिकेंस ओके यहां पि जो सो किया रहा है यहां पर भी एंड थर्ड में भी इटैस सिग्निफिकेंस सेकंड में इन्होंने क्या किया आरें नेल्स रखें इसको कम्प्लेटली फिल वित डिप किया वाटर में and 1 ml of तुन नॉट अलाओ एर डिजॉल इन वाटर थिक एर को वाटर में डिजॉल नहीं है और थार्ड चाल नहीं हो लेगा रहें एंध्र सिम्य क्या हुआ है कि एन्हाइड्रेस क्लॉराइड रखा हुआ है और कोई लिक्वूड नहीं है इसमें एन हाइड्रेस केल्शियम क्लूराइड क्या कर रहा है मॉइस्टर को अब्सॉर्ब कर रहा है फॉम दे प्रेसेंट एर इन दी टेस्ट टूब ओके तो आफ्टर फ्यू देज हम क्या देखेंगे कि नेल्स इन ए गॉट रस्टेड ओके वेराज इन बी एंसी इस नॉट विन तो क्यों हो रहा है ऐसा एा है को बी के अंदर हम नेन्स इंग को इस आयरों सको शर्फ वॉट सिह कॉंटेkte में रहा एर कॉंटेक्ट में नहीं था ओके सो दो प्रों से requires both more air and water so moist air is required to complete the process of rusting so अब आप देख सकते हो कि कई जगहां पे सिर्फ पानी में जो बीम्स में अगर घरों में बीम्स लगाते हैं ठीक है और उनमे एक वाइबरेटर का यूस होता है तो वाइबरेटर का यूस इसलिए करते हैं तो रिमूव दे एर फ्रम दी जो सिमेंट हम लोग पूट कर रहे हैं उसमें से सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर पेंटिंग ऑईलिंग ग्रीजिंग गैल्वनाइजिंग जो दो स्टेप इंप्रेंट हैं दो तीन वहां पर मार्क की हुए हैं हाइलेटेटर हैं गैल्वनाइजेशन इसलिए इसलिए आइरेट अएल या यह तिन लेयर ओफ जिंग प्रोसेस से हम पूरा इलेक्ट्रोप्लेटिंग बूलते हैं इसे करत किया जाता है मैं आइरेन या एलुमिनियम यह स्टील कॉम रखते हैं और जिंग की कोटिंग उस पर की आती है तो आप लोग कोटेट फ्राइपेंदेखत हो गया घर में, so that is nothing but electroplated, उस पर electroplating ही होती है, जिसकी वैसे वो non-sticky और non-rusted नाता है, बनता है, okay, the next process is alloying, अब यह बहुत important process है, बहुत important इसलिए हैं कि almost every metal that you see, is an alloy, pure form में हम कोई metal use नहीं कर पाते हैं, okay, so even iron in its pure form is soft, okay, soft मतलब इतना soft नहीं, but it is soft, it cannot be used for heavy things, okay, so iron may be difference होता है, iron when used as a tool, iron when used as a beam, and iron, जैसे से application हमारे change होते जाते हैं, वैसे वैसे हम इनके alloying करके properties को change कर रहे होते हैं, so alloying करने इससे हमें desired property of a metal मिलती ही है, यह process क्या है alloying का, हम mix कर रहे होते हैं, two or more than two different metals, in different proportion, okay, so, यह कैसे करते हैं, यह देखो, it is prepared by first melting the primary metal and then dissolving other metal in it, in definite proportion, it is then cooled at room temperature, okay, so अब यह बीच में paragraph में different different alloys दिए हुए है, of carbon, copper, okay, just go through कीजिएगा, now mercury के साथ में, mercury is the only metal in liquid form, so mercury, mercury के साथ में जो बनता है, that is called as amalgam, okay, फिर आप नॉर्मली यूस करोगे, solder, ठीक है, वायरस को connect करने के लिए, जो हम यूस करते हैं, solder, तो उसमें एक पतला वायर आपने देखा हुआ, okay, even that is an alloy of lead and tin, okay, PB and SN, and has low melting point, okay, just for your information, the wonder of ancient Indian meteorology, okay, iron, get rested with, when it is in moist and dry air, okay, but this iron pillar in Delhi, okay, around 1600 years ago, 1600 साल पहले का है, और अभी तक रस्टिंग नहीं हुई इसके अंदर, so, all scientists of the world, still now, not able to discover why, ये ऐसा कैसे उन्होंने किया है, okay, so time पर उन्होंने बनाया था, iron pillar ऐसा, so this is a wonder of ancient Indian meteorology, okay, now one more information, कि for term one, जो आप हमारे syllabus है, that is, in science, chemistry, chapter one, two and three, with completion of this topic, we have almost, we have completed syllabus for term one, okay, अब आपका काम है, कि मैं lectures में, जो coming lectures होंगे, उनमें indicate करूँगा topics, और आपको उन topics को अच्छे से prepare करके, ले क्या आना होगा, अब Fridays को चेक कराने के लिए, okay, so for this Friday, you will have to do this chapter, notes and exercise, not Friday, this one Saturday, and from chapter one, balancing of chemical equations, I want at least 20 balanced chemical equations की practice, okay, in notebook, and this is, I will also be putting this in group, group में में लिखूँगा, I want at least 20 balanced किये हुए, प्रैक्टिस किये हुए chemical equations, okay, I hope आप लोग करोगे, चालो, thank you,